तो hello guys, it's Ayush and मैं तुम सभी का स्वागत करता हूँ PlayExplains के ब्रांड न्यू वीडियो में। टाइटल एंड थंबनेल देख के तुम लोग जान ही गए होगे कि आज के वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं stranger things के सीजन फोर के एपिसोड वन को। बट एक्चुअल वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं तुम लोगों को कहना चाहूँगा कि stranger things एक हॉरर सीरीज़ है एंड पर्सनली मेरी भी one of the favourite series में से एक है। तो मैं तुम लोगों को कहूँगा कि प्लीज़ यार जाके stranger things को देखो। पहले जो stranger things के सीज़न फोर का ये जो वॉल्यूम वन आया है, इसके अंदर जो सातों के सातों एपिसोड्स हैं इनको पहले देखो एंड then आके हमारा एक्सप्लेनेशन देखना, क्योंकि हॉरर का मज़ा तभी आता है जब आप उसे खुद देखो। So now with that said let's get on the video. Episode की शुरुआत 8 सितंबर 1979 से होती है, जहां पे आप डॉक्टर मार्टिन को देखते हैं। डॉक्टर मार्टिन अपना सूट बूट पहन के तैयार होकर रिसर्च लेबोरेटरी जाते हैं, जहां पे हम लोग एल जैसे बहुत सारे बच्चों को देख सकते हैं जिनके ऊपर एक्सपेरिमेंट चल रहा होता है। डॉक्टर मार्टिन एक बच्चा जिसका नाम होता है नंबर टेन, उसको अपने साथ ले जाके उसके ऊपर कुछ एक्सपेरिमेंट्स करना चालू कर देते हैं। तभी एक्सपेरिमेंट के दौरान वो बच्चा उन्हें बताता है कि रिसर्च लेबोरेटरी के अंदर कुछ हुआ है एंड बहुत लोग मर चुके हैं। डॉक्टर मार्टिन जब इस चीज़ को चेक करने के लिए उठते हैं तब उनके ऊपर एक दरवाज़ा आ गिरता है, जिसकी वजह से डॉक्टर मार्टिन अनकॉन्शियस हो जाते हैं एंड नंबर टेन मर जाता है। इसके बाद जब डॉक्टर मार्टिन अपने होश में आते हैं तब वो चेक करने जाते हैं रूम से बाहर निकल के कि ये लेबोरेटरी में हुआ क्या है, बट वो ऑलमोस्ट सारे लोगों को डेड पाते हैं। जब वो इसके बारे में थोड़ी सी और तहकीकात करते हैं तब उन्हें एक रूम के अंदर एल मिलती है एंड वो एल से कहते हैं कि ये तुमने क्या किया, ये तुमने क्या किया। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर प्रेजेंट में आ जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं एल अपने स्कूल का प्रोजेक्ट कर रही होती है एंड बैकग्राउंड में माइक एंड हमें एज अ व्यूअर बता रही होती है कि सीजन थर्ड में जो उसने हाउसेस चेंज किए थे उसके बाद अब उसकी लाइफ कैसी जा रही है। वो बताती है कि एक सौ अस्सी दिन हो गए पर मुझे लग रहा है साल बीत चुके हैं। जॉयस को नया वर्क मिल चुका है जो वो घर से करती है। Will almost हर समय अपनी पेंटिंग्स में बिजी रहता है। जॉनथन अपने फ्रेंड आर्गल के साथ माल फूकने लगा है एंड जॉनथन ने एल से ये कहा है कि ये प्लांट्स अर्थ से आते हैं तो ये पूरे सेफ एंड हार्मलेस है। किड्स टेक सम नोट, अगर कभी माल फूकते हुए पकड़े गए तो यही बहाना। इसके बाद एल ये कहती है कि जल्दी ही स्प्रिंग ब्रेक्स आने वाले हैं एंड इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मुझे तुमसे मिलने का मौका मिलेगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर माइक के ऊपर चला जाता है, जहाँ पे वो यही एल का लेटर पढ़ रहा होता है एंड खुश हो रहा होता है कि फाइनली एल की लाइफ नॉर्मल हो चुकी है। बट हम एज अ व्यूअर देख पाते हैं कि एल जब स्कूल जाती है तब कोई भी ज़्यादा उसे भाव नहीं दे रहा होता है एक्सेप्ट will. इसके बाद हम देखते हैं नैन्सी माइक के ऊपर बहुत गुस्सा आई हुई है क्योंकि माइक की वजह से नैन्सी लेट हो रही है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर हमारे प्यारे डस्टी बन के ऊपर चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि डस्टी बन अपने गर्लफ्रेंड से अपने मार्क्स सही करवा रहा होता है। इसके बाद हम लोग स्टीवन रॉबिन को देखते हैं जो कि स्कूल की तरफ जा रहे होते हैं एंड कार में अपने लव लाइफ के ऊपर बातें कर रहे होते हैं। स्टीव अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में बता रहा होता है एंड रॉबिन अपने बॉयफ्रेंड्स के बारे में बता रही होती है। यार मुझे भी ऐसी फीमेल फ्रेंड चाहिए। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर स्कूल की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हम सबसे पहले मैक्स को देखते हैं एंड मैक्स को यहाँ पे डिप्रेशन टाइप का हो चुका है because of her brother's death जो पिछले सीजन में हुई थी एंड अब वो ज़्यादा लोगों से बात भी नहीं कर रही है एंड उसने लूकस से भी ब्रेकअप कर ली। इसके बाद हम बहुत सारी चीयर लीडर्स को नाचते हुए देखते हैं क्योंकि इस स्कूल की बास्केटबॉल टीम ने अभी रिसेंटली एक न्यू मैच जीता है। इसके बाद हम देखते हैं इस बास्केटबॉल टीम में लूकस भी है क्योंकि अब इस बंदे को चाहिए पॉपुलैरिटी, बट अनफॉर्चुनेटली अभी के लिए इस टीम में लूकस का ज़्यादा कोई बड़ा रोल नहीं है। इसके बाद इस बास्केटबॉल टीम का लीडर आगे आके स्पीच देता है। इस स्पीच में वो जिम हॉपर एंड बिली जैसे लोगों के बारे में बात करता है, कहता है कि इस साल हम लोगों ने बहुत सारे अच्छे अच्छे लोगों को खोया है। एंड यहाँ पे हम एज अ व्यूअर नोटिस कर पा रहे होते हैं कि मैक्स एंड लूकस के बीच में कुछ भी सही नहीं चल रहा है। इसके बाद वही बास्केटबॉल टीम का लीडर और मोटिवेटिंग स्पीच देता है कि आज जो रात का मैच होने वाला है वो मैच हम लोग ज़रूर जीतेंगे। पर इस बात को सुन के माइक एंड डस्टिन खुश नहीं होते हैं, क्योंकि एक्चुअल में इन लोगों का प्लान रहता है रात का कि ये लोग रात में हैंग आउट करेंगे। इन लोगों ने एक्चुअल में एक न्यू क्लब ज्वाइन किया है नेम्ड हेल फायर, एंड यही इन तीनों का प्लान रहता है कि हैंग आउट करेंगे आराम से। बट अब जब लूकस का मैच है आज रात को तो ऑब्वियसली ये लोग हैंग आउट नहीं कर सकते। डस्टिन एंड माइक लूकस के पास आके कहते हैं भाई यार तूने पूरा प्लान खराब कर दिया। एंड लूकस यहाँ पे इन दोनों को समझाने की कोशिश कर रहा है कि भाई यार समझो, मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा पल होने वाला है ये, तो प्लीज़ जाके हेलफायर के लीडर को कन्विंस कर लो कि जो हमारी ये आउटिंग होने वाली है इसको प्लीज़ पोस्टपोन कर दे। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर विल की माँ जॉयस बार्स पे चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं वो अपना वर्क फ्रॉम होम कर रही होती है। पर तभी उन्हें एक पार्सल आता है, उस पार्सल पे रशियन स्टैम्प्स लगे होते हैं। जब वो उस पार्सल को खोलती हैं तब वो एक डॉल को पाती हैं। वो डर जाती हैं, इनको समझ नहीं पाती हैं, तो वो मूरे को कॉल करती है। मूरे उन्हें बताता है कि हाँ ये डेफिनेटली रशियन डॉल है एंड तुम्हें इसे तोड़ना चाहिए, आई I mean mean, दूर से तोड़ के चेक करना चाहिए कि इस डॉल के अंदर कोई बॉम्ब वॉम्ब तो नहीं है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर एल की तरफ चला जाता है, जहाँ पे एल अपना प्रोजेक्ट पूरी क्लास को दिखाती है, पर पूरी क्लास उसके प्रोजेक्ट पे हंसने लगती है एंड एल को बुली करने लगती है। पर तभी क्लास की टीचर सबको समझाती है एंड एल को भी समझाती है। एंड इसके बाद सीन शिफ्ट होकर मैक्स की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं अब मैक्स काउंसलिंग ले रही है, मतलब थेरेपी ले रही है। थेरेपिस्ट मैक्स से बोलती है कि अगर तुम मुझे सही से अपनी सारी बातें नहीं बताओगे, अगर तुम मुझसे ओपन अप नहीं होगी तो मैं तुम्हारी कैसे मदद करूँगी, तुम्हें मुझे अपनी सारी प्रॉब्लम्स बतानी होगी। पर मैक्स ऐसे ही बात करके टाल देती है। एंड इसके बाद हम देखते हैं थेरेपी एंड होने के बाद मैक्स बाथरूम में जाके कुछ पिल्स खा रही होती है जो मोस्ट प्रोबेबली डिप्रेशन से लड़ने के लिए ही होंगी। बाथरूम के अंदर एक और लड़की होती है नेम्ड क्रिसी। क्रिसी वॉमिटिंग कर रही होती है एंड उसकी हालत सही नहीं लग रही होती है, तो मैक्स क्रिसी से पूछती है क्या तुम सही हो, पर क्रिसी मैक्स को जाने के लिए बोलती है। एंड यहाँ पे हम ये भी देखते हैं क्रिसी को बहुत सारे हेलुसिनेशंस हो रहे हैं। इसके बाद डस्टिन एंड माइक हेलफायर के लीडर के पास उसे कन्विंस करने के लिए आते हैं एंड हमें फाइनली हेलफायर के लीडर से इंट्रोड्यूस कराया जाता है जिसका नाम है Eddie. Dustin and Mike Eddie को कन्विंस करने की बहुत कोशिश करते हैं पर एडी कन्विंस नहीं होता है एंड कहता है कि अगर लूकस जा चुका है, मतलब कि अगर लूकस ज्वाइन नहीं करेगा तो तुम लोगों को तीसरा मेंबर ढूंढ के लाना पड़ेगा। इसके बाद नैन्सी एंड जॉनथन का सीन आता है, जहां पे हम देखते हैं नैन्सी एंड जॉनथन भले ही एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर हों पर उन लोगों के अंदर का प्यार अभी भी कम नहीं हुआ है, वैसे का वैसा ही है। इसके बाद हम उसी लड़की क्रिसी को देखते हैं जिसको हेलुसिनेशंस आ रहे होते हैं। वो लड़की एडी के पास आई हुई होती है ड्रग्स लेने एंड एडी के पास आके वो कहती है क्या तुम्हारे पास कुछ स्ट्रॉन्गर डोज वाला होगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर एल की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि उसके अच्छे मार्क्स नहीं आए हुए होते हैं एंड एंजेला एंड अदर बच्चे उसे बुली कर रहे होते हैं। एल फ्रस्ट्रेटेड होकर अपनी पावर्स यूज़ करने जा ही रही होती है, पर तभी उसे रियलाइजेशन होता है कि उसकी पावर्स उसके पास अभी नहीं। इसके बाद टीचर आके एंजेला को अपने साथ ले जाती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर जॉयस एंड मूरे के ऊपर चला जाता है, जहाँ पे मूरे जॉयस को फ़ोन के थ्रू इंस्ट्रक्शंस दे रहा होता है कि डॉल को कैसे तोड़ा जाए। डॉल के टूटने के बाद जॉयस को डॉल के अंदर एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा रहता है हॉपर is अल्लाह। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर डस्टिन एंड माइक के ऊपर चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं उन दोनों को फाइनली उनका थर्ड मेंबर मिल चुका है, जो कि और कोई नहीं बल्कि लूकस की बहन एरिका है। जब वो दोनों एरिका को एडी से इंट्रोड्यूस कराते हैं तब शुरुआत में एडी एरिका को ना बोल देता है कि नहीं, हम इसे अपनी टीम में नहीं लेंगे, पर बातों ही बातों में एरिका एडी की इतनी बुरी तरीके से बजा देती है कि एडी को फाइनली उसे टीम में लेना ही पड़ता है एंड हाँ मतलब वो दोनों दोस्त बन जाते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर लूकस की मैच की तरफ चला जाता है, जहाँ पे लूकस ऑब्वियसली गिल्ट महसूस कर रहा होता है। लूकस को बुरा लग रहा होता है कि माइक, डस्टिन एंड मैक्स उसका मैच देखने नहीं है, बट तब भी लूकस की वजह से उनकी टीम जीत जाती है। इसके बाद लूकस की ऑब्वियसली पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर मैक्स की तरफ जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि रेडियो पे पूरा टेलीकास्ट हो रहा होता है कि लूकस की टीम जीत गई एंड ये चीज़ मैक्स भी सुन रही होती है रेडियो में। इसके बाद मैक्स फ्रिज से खाना निकाल के अपने डॉग को खाना खिलाने के लिए बाहर आती है एंड हम एज अ व्यूअर देख पाते हैं कि मैक्स के बगल वाला घर एडी का घर है एंड एडी अपने घर में क्रिसी को लेके आया। क्रिसी एडी से ड्रग्स के बारे में पूछती है एंड एडी ड्रग्स ढूंढने लगता है। एडी ड्रग्स ढूंढने के लिए जब अपने घर में और अंदर जाता है तभी क्रिसी को फिर से अपने पेरेंट्स के हेल्यूशन आने लगते हैं एंड इस बार उसे अपने हेलुसिनेशंस के अंदर एक मॉन्स्टर दिखाई देता है। वो मॉन्स्टर क्रिसी के पास आके कहता है कि तुम्हारी सफरिंग एंड हो चुकी है। इसके बाद रियल वर्ल्ड में एडी क्रिसी के पास आके क्रिसी को जगाने की कोशिश कर रहा होता है कि अपने हेलुसिनेशन से बाहर आओ, बाहर आओ, पर क्रिसी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही होती। इसके बाद हाउस के अंदर भी बहुत सारी पैरानॉर्मल चीज़ें होना चालू हो जाती हैं, लाइट जलने बुझने लगती है एंड then Chrissy हवा में उड़ना चालू करती है। इसके बाद क्रिसी के हाथ पैर के जॉइंट्स, मुंह के जॉइंट्स सब कुछ इधर उधर हो जाते हैं एंड एपिसोड वन इसी के साथ एंड हो जाता है। तो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर देना, बगल वाला घंटा भी दबा देना। ये वीडियो शेयर करो अपने उन दोस्तों के साथ जिन्होंने अभी तक stranger things का सीजन फोर नहीं देखा है। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए प्ले।